दोस्तों excel के एक और अमेजिंग एंड पावरफुल वीडियो में आप सबका स्वागत है, जहां पे आज हम कवर करने वाले हैं excel का formula tab. Normally on screen आप देख पा रहे हो कि हमने यहाँ पे formula tab ओपन किया हुआ है और formula tab में जितने भी ऑप्शंस होते हैं, चाहे मैं बात करूँ यहाँ पे डिफाइन नेम्स की, फार्मूला auditing की, calculation की, वॉच विंडो की, इंसर्ट फंक्शन की, ये सभी टर्म्स हम विद प्रैक्टिकल समझने वाले हैं। लेकिन अगर हम बात करें इन फॉर्मूलाज की, जैसे फाइनेंशियल में आप देखोगे तो नंबर ऑफ 20-30 फॉर्मूलाज होंगे, या फिर लॉजिकल की बात करें, टेक्स्ट की बात करें, कुल मिला के अगर हम excel में बात करें तो लगभग 450 प्लस फंक्शंस है। आप बिल्कुल सही सुन रहे हो कि टोटल अगर मैं बात करूं तो 400 प्लस फंक्शंस है, तो जिन्हें एक या पांच वीडियो में भी कवर करना पॉसिबल नहीं है, ये बात आप भी अच्छे से जानते हो। और अगर हम किसी भी फॉर्मूले की बात करें तो उसके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो चाहिए होता है। अगर कोई भी एक अच्छा फॉर्मूला है, चाहे वी लुकअप, एच लुकअप, ई फॉर्मूला हो गया, पीएमटी हो गया, तो उनके लिए एक प्रॉपर डेडिकेटेड वीडियो चाहिए। तो अगर हम बात करें कि इस फंक्शन लाइब्रेरी की जिसमें इतने सारे फंक्शंस है, 400 से भी ज्यादा फंक्शंस है, तो उन्हें किसी वीडियो में कवर करना पॉसिबल नहीं है, पहली बात। लेकिन अगर हम बात करें formula tab की, जिसमें और भी ऑप्शंस होते हैं, जैसे डिफाइन नेम्स, मैक्सिमम लोग को नहीं पता होता, फार्मूला auditing का क्या काम होता है, या फिर वॉच विंडो का क्या हुआ, calculation ऑप्शन में हम बात करें automatic expect for data tables, ये टर्म्स क्या होता है, तो ये सारी चीजें हम इसे एक सिंगल वीडियो में कवर करने वाले हैं। अगर आपको फॉर्मूला सीरीज में किसी प्रॉपर फॉर्मूलाज के लिस्ट पे, अगर मैं बात करूं लॉजिकल हो गया, फाइनेंशियल हो गया, इन पे कोई प्रॉपर वीडियो चाहिए तो आप वो कमेंट करके बता सकते हैं। और अगली वीडियो हम डेटा टैब पे बना सकते हैं, जैसे कि काफी आप लोग की तरफ से कमेंट आ रहे थे कि हमें सारे टैब्स की वीडियो चाहिए, तो formula tab की वीडियो बन रही है और अगली वीडियो डेटा टैब पे बन सकती है। बट मुझे पता होना चाहिए कि आप लोग इसके लिए एक्साइटेड हो, तो हम इस वीडियो पे टारगेट रखते हैं कि अगर 2000 लाइक्स और मिनिमम 100 कमेंट भी आते हैं डेटा टैब के ऊपर, तो मैं अगली video data tab complete tutorial पे ही बनाऊंगा। फिलहाल बिना किसी देरी के शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो नॉर्मली आ जाते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और यहाँ पे सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं डिफाइन नेम से। हम इंसर्ट फंक्शन के बारे में भी बात करेंगे और ऑटो सम के बारे में भी बात करेंगे, बट सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं डिफाइन नेम से। इसमें सबसे पहला ऑप्शन आपको मिल जाता है नेम मैनेजर का, डिफाइन नेम का, ये सब ये है क्या। देखो, अगर मैं बात करूं किसी भी सेल की, तो उस सेल का एक नाम होता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए अगर मैं इस सेल की बात करूं तो यहाँ पे इसका नाम है सी नाइन। आप नॉर्मली नेम बॉक्स में देख पा रहे हो कि इसका नाम क्या रखा है हमने, सी नाइन। उसी तरीके से अगर आप किसी रेंज का नाम रखना चाहते हो, जैसे मान लो ये एक रेंज है इंग्लिश की, तो इसका नाम मुझे कुछ रखना है जिसको लिख के मैं इस पूरी रेंज को कॉल कर सकूं, उसके लिए हम यूज करते हैं डिफाइन नेम का। एग्जाम्पल के लिए जैसे मैं अभी यहाँ पे इक्वल करता हूं और मैंने फॉर्मूला डाला सम का, ठीक है।
और मैं क्या चाहता हूँ कि इंग्लिश का जो पूरा डेटा है उसका मुझे सम चाहिए। तो बेसिक तरीका क्या यूज करना है कि हमने रेंज को सेलेक्ट किया और यहाँ पे मैंने एंटर किया तो इस तरीके से आया। लेकिन अगर डिफाइन नेम से मैं इस पूरी रेंज को सेलेक्ट करूँ और इसका एक नाम रख दूं, डिफाइन नेम में गए हम और नाम मैंने रख दिया इंग्लिश, ऊपर में इंग्लिश लिखा था इसलिए बाय डिफॉल्ट इंग्लिश आ गया और मैंने कर दिया ओके। तो अब क्या होगा कि मैं यहाँ पे करूंगा equal S U M sum, tab किया, फॉर्मूला हो जाएगा शुरू और यहाँ पे बस मुझे लिखना क्या है इंग्लिश। जैसे मैं इंग्लिश लिखता हूँ आप देखो नीचे सजेशन मिल गया, टैब करेंगे फॉर्मूला शुरू हो जाएगा, ब्रैकेट किया बंद और प्रेस किया एंटर, और अभी भी मुझे इंग्लिश वाले रेंज का टोटल मिल गया। सो आई होप कि पॉइंट आप समझ पा रहे होंगे कि सेल का नाम तो आपको दिया ही होता है, जैसे इस सेल की बात करें तो उसका नाम है सी नाइन, लेकिन अगर आपके हिसाब से कोई रेंज है जिसको आपको बार बार यूज करना है तो आप उसे कोई नाम देके फिक्स कर सकते हो। कहने का मतलब जैसे ये हिंदी वाला सेक्शन है, मैंने इसको सेलेक्ट किया, डिफाइन नेम में गए, इस रेंज का नाम हमने रख दिया हिंदी, इस रेंज का नाम हमने रख दिया मैथ, यहाँ पे गए हम मैथ, और इस रेंज का नाम हमने रख दिया साइंस, और हमने सिंपल क्या किया, इस पर ओके किया। अब ओके करने के बाद जब आप नेम मैनेजर पे क्लिक करोगे तो ये आपको बता देगा कि आपने टोटल चार नेम्स क्रिएट किए हुए हैं, एक है इंग्लिश, हिंदी, मैथ, साइंस, और इनके थ्रू इनमें क्या क्या वैल्यू है, क्या रेफरेंस आपने दिया है या वर्कबुक वगैरह, ये सारी चीजें आपको ऑन स्क्रीन यहाँ पे देखने को मिल जाती है। इनकेस अगर आपको कोई भी एरिया इसमें से डिलीट करना है, जैसे मैं बात करूं यहाँ पे मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ और मैंने किया डिलीट, तो आप इस तरीके से सिंपल इसको डिलीट कर सकते हो। अगर आप किसी को एडिट करना चाहते हो, लाइक मैथ को हमने सेलेक्ट किया, एडिट पे क्लिक किया और एडिट पे क्लिक करके इसके रेंज जो है वो मुझे अलग रखनी है, जैसे भी रेंज ये है, मैं रेंज ये कर देता हूँ तो अभी ये रेंज आ जाएगी। तो इस तरीके से अगर आपको इसमें कोई भी एडिटिंग करनी है तो वो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। न्यू में क्लिक करके आप दोबारा से एक नई रेंज ले सकते हो। जैसे मैंने इस न्यू पे क्लिक किया और मैंने यहाँ पे इसका नाम दे दिया टेबल, इस तरीके से, और इस पूरी रेंज को मैं यहाँ पे आता हूँ यहाँ पे और इस पूरी रेंज को ऐसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद मैंने किया ओके। अब क्या होगा कि मैं यहाँ पे आके अगर यहाँ पे मैं लिखूं इक्वल और मैंने लिखा टेबल, तो आप देखोगे ऑटोमेटिकली जो पूरा का पूरा डेटा है वो सेलेक्ट हो जाता है। अगर मैं इसी की जगह यहाँ पे कोई और डाल दूं जैसे इंग्लिश, तो आप देखो इंग्लिश वाली जो रेंज है वो यहाँ पे सेलेक्ट हो जाती है। इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की, जो कि है यूज इन फॉर्मूला। ये टर्म तो आप समझ गए, डिफाइन नेम और name manager. Use in formula भी बहुत ही सिंपल है। सिंपल यहाँ पे आप इस पे क्लिक करो, क्लिक करने के बाद ये बोल रहा है कि कौन सी रेंज को आपको फॉर्मूले में यूज करना है। तो मैंने बोला यहाँ पे जो हिंदी वाली रेंज है इसे मुझे फॉर्मूले में यूज करना है। मैंने हिंदी को सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद देखो ऑटोमेटिकली इक्वल और यहाँ पे हिंदी आ गया। अब कोई फॉर्मूला मुझे इसमें डालना है तो मैंने यहाँ पे लिखा सम, टैब किया, फॉर्मूला शुरू और कर दिया एंटर, और यहाँ पे इसका टोटल आ गया। तो इस तरीके से आप इसे यूज इन फॉर्मूला में यूज कर सकते हो। अब इसके बाद बात करते हैं डिफाइन नेम्स की कैटेगरी में लास्ट ऑप्शन की, जो कि है क्रिएट फ्रॉम सिलेक्शन। और ये एक शॉर्टकट ऑप्शन है रेंज नेम क्रिएट करने के मामले में। देखो मैं समझाता हूँ कैसे। सबसे पहले तो हम क्या करेंगे कि इस नेम मैनेजर में जाएंगे और जितने भी एरिया हमने यहाँ पे क्रिएट किया उन सबको सेलेक्ट करके हम कर देते हैं डिलीट, क्योंकि हमें बिल्कुल फ्रेश चाहिए यहाँ पे। अब देखो यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं इस रेंज को सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है, यहाँ पे ध्यान देना।
अगर मैं बात करूं इस वाले रेंज की, तो इसके लिए मैं क्या नाम रख सकता हूं, नेम। इस वाले रेंज के लिए क्या नाम रख सकता हूं, इंग्लिश। इस वाले रेंज के लिए क्या नाम रख सकता हूं, हिंदी। इसके लिए मैथ, इसके लिए साइंस और इसके लिए टोटल। तो मैं क्या करता हूँ, सिंपली इसको यहाँ से यहाँ तक प्रॉपर सेलेक्ट कर लेता हूँ और सेलेक्ट करने के बाद हम करते हैं क्रिएट फ्रॉम सिलेक्शन। अब ये मुझसे कह रहा है कि आप जो इसका नाम रखना चाहते हो ये टॉप रो के बिहाफ पे रखना है या फिर लेफ्ट कॉलम के बिहाफ पे रखना है। कहने का मतलब जैसे ये वाली रेंज का टॉप रो क्या हुआ, इंग्लिश, इस वाले रेंज का हिंदी, इस वाले रेंज का मैथ, इसका साइंस, इसका टोटल। तो फिलहाल मैं टॉप रो सेलेक्ट करता हूं, मैं करता हूं ओके। अब होगा क्या कि जैसे मैं यहाँ पे लिखूंगा मैथ, तो आप देखो मैथ वाली रेंज सेलेक्ट। अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ नेम, तो यहाँ पे देखो नेम वाली रेंज सेलेक्ट। तो इस तरीके से इसने क्या किया, सभी टॉप रो को एज अ नेम यहाँ पे काउंट कर लिया। इवन अगर आप नेम मैनेजर में भी चेक करोगे तो आप देखोगे इन्हीं के थ्रू ये जो रेंज है उनका नामकरण यहाँ पे हो गया है। अब यहाँ पे बात करते हैं दूसरे टर्म की, जो कि था लेफ्ट कॉलम। तो वो क्या होगा, मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ, करता हूँ डिलीट। मैंने दोबारा से इस रेंज को सेलेक्ट किया सिंपल, और मैं करता हूँ क्रिएट फ्रॉम सिलेक्शन, और मैंने टॉप हटा के इस बार रखा लेफ्ट कॉलम, ये वाला, मैंने किया ओके। तो अब क्या होगा कि अगर मैं राजेश लिखूंगा तो राजेश के सामने वाली रो जो है वो सेलेक्ट हो जाएगी, इक्वल क्या राजेश। तो अभी क्या कर रहा है कि डेटा को किस तरीके से इसने नेम डिफाइन किया, हॉरिजॉन्टल वे में। ये हॉरिजॉन्टल वे में इस तरीके से इसका डेटा हो गया महेश, इस तरीके से सुरेश, इस तरीके से नीतीश और इस तरीके से कपिल। सो I hope कि गाइस डिफाइन नेम्स में जितने भी ऑप्शंस है वो अब आपको अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अब बात करते हैं नेक्स्ट सेक्शन की, जो कि है फॉर्मूला auditing. auditing का मतलब क्या होता है? auditing का मतलब होता है किसी भी चीज को चेक करना एक तरीके से। तो यहाँ पे आप डिफरेंट डिफरेंट चीजें चेक कर सकते हो, जैसे कि फॉर्मूलाज, एरर, ये सारी चीजें आप चेक कर सकते हो। कहने का मतलब यहाँ पे सबसे पहला मैं आपको समझाता हूँ एरर चेकिंग के एग्जाम्पल से। जैसे मान लो कि आपका ये डेटा तो अभी छोटा सा है, आप नॉर्मली ऑन स्क्रीन अभी से देख पा रहे हो, लेकिन मान लो यह डेटा है 500 लोगों का, 1000 लोगों का, तो वहां पे तो आपको देखने में दिक्कत होगी। तो मान लो ये पूरी शीट भरी पड़ी है डेटा डेटा से, और उसमें कहीं कहीं पे कोई एरर आ गया है, क्योंकि हम excel में तो बहुत ट्रिक यूज करते हैं, तो हो सकता है गलती से किसी में एरर आ गया हो। मैं फिलहाल ये समझाने के लिए यहाँ पे एक एरर डाल देता हूँ। जैसे मैंने किया इक्वल, और मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ, प्लस मैंने किया इसे, प्लस मैंने किया इसको, प्लस मैंने किया इसको, और करते हैं एंटर। और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ एक गलत वैल्यू जो कि है टेक्स्ट, तो यहाँ पे आ जाएगा वैल्यू एरर। अब जैसे आप एरर चेकिंग पे क्लिक करोगे तो ये आपको बताएगा कि आपका एरर आ रहा है, और वो एरर क्या है, ये वाला आप देख पा रहे हो, एरर इन सेल F6। इसने नाम बता दिया कि एरर कौन से सेल में आ रहा है, F6 में आ रहा है, ये रहा F6। और यहाँ पे क्या एरर है तो वो भी आपको शो कर रहा है कि a value used in formula is of the wrong data type. मतलब इसका डेटा टाइप बात करें 47 65, तो इसका डेटा क्या है, नंबर, लेकिन इसका डेटा टाइप क्या है, टेक्स्ट। तो ये हमें ये भी बता रहा है कि आपको यहाँ पे एरर किस वजह से मिल रहा है। तो इस तरीके से आप डेटा को ऑडिट कर सकते हो। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं दूसरे ऑप्शंस की। जैसे सबसे पहले यहाँ पे क्या है, ट्रेस प्रेसिडेंट। तो ट्रेस प्रेसिडेंट क्या करता है, ये आपको बताता है कि ये जो सेल है जिसमें फॉर्मूला लगा हुआ है, तो इसने किन किन सेल्स को अपने साथ कनेक्ट किया है इस फॉर्मूला को कंप्लीट करने में।
एग्ज़ाम्पल के लिए मैं जैसे ट्रेस प्रेसिडेंट पे क्लिक करूँगा तो ये मुझे बताएगा कि इसमें जो रिज़ल्ट आया है, वो इन चार सेल्स की मदद से आया है। इसलिए एरो यहाँ पे इस तरीके से डायरेक्ट हो रहा है। पॉइंट क्लियर आपको ये एरो हटाना है, आप रिमूव एरोस पे क्लिक कर दो। अब बात करते हैं ट्रेस डिपेंडेंट्स डिपेंडेंट्स का मतलब क्या हुआ यहाँ पे कि अगर मैं बात करूँ सेल की तो ये सेल किस फॉर्मूले में काम कर रहा है, हमें ये देखना है। देखो यहाँ पे क्या था कि हम फॉर्मूले के थ्रू वैल्यूज़ को ढूंढ रहे थे और यहाँ पे वैल्यूज़ के थ्रू फॉर्मूले को ढूंढ रहे हैं। तो हमने इसको सेलेक्ट किया और हमने क्या यहाँ पे ट्रेस डिपेंडेंट कि ये किस फॉर्मूले पे डिपेंड हो रहा है। तो हमने यहाँ पे क्लिक किया तो ये बता रहा है कि इस सेल में जो फॉर्मूला लगा है उसमें इस सेल को भी काउंट किया गया है। तो इस तरीके से ये यहाँ पे डायरेक्ट हो रहा है। अगर मान लो इसका जो रिज़ल्ट है वो मैं यहाँ से हटा के इसको रख देता हूँ यहाँ पे, सपोज़ मैंने रख दिया यहाँ पे इस तरीके से, तो अब क्या होगा कि मैं यहाँ पे चेक करता हूँ इस वाले सेल के लिए ट्रेस डिपेंडेंट्स, तो अभी एरो कहाँ डायरेक्ट कर रहा है, यहाँ पे कर रहा है। तो ये बता रहा है कि इस सेल का जो यूज़ हुआ है वो कौन से बॉक्स में यूज़ हुआ है जहाँ पे वो फॉर्मूला लगा है, वो है ये वाला जे नाइन में। आई होप कि ये क्लियर। एरो हटाने क्या करेंगे, रिमूव एरोस। इसके बाद बात कर लेते हैं नेक्स्ट टर्म की जो कि है शो फॉर्मूला। अभी इसमें कोई भी फॉर्मूला आपको नजर नहीं आ रहा, लेकिन जैसे आप शो फॉर्मूला पे क्लिक करोगे तो हर एक सेल का फॉर्मूला मोड यहाँ पे ओपन हो जाएगा, जो कि आप ऑन स्क्रीन देख पा रहे हो। हर सेल में क्या फॉर्मूला लगा है वो आप ऑन स्क्रीन बड़ी आसानी से डेटा चेक करने के लिए देख सकते हो। अब यहाँ पे बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की, जो कि है एवेल्युएट फॉर्मूला। तो हमें क्या करना है, फॉर्मूले का बिल्कुल प्रॉपर वे में इसको हमें चेक करना है। तो हमने इस पे सेलेक्ट किया, हमने किया यहाँ पे एवेल्युएट फॉर्मूला पे क्लिक। तो आप यहाँ पे देखो ये बता रहा है कि चार सेल जो है वो यहाँ पे इसने काउंट किए हैं, एक ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला। इसके बाद मैं यहाँ पे एवेल्युएट पे क्लिक करता हूँ तो ये बता रहा है कि जो सी सिक्स है ये दूसरा वाला, इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम है। हमने इस पे क्लिक किया तो ये बता रहा है कि इसके अंदर क्या वैल्यू रखी है आपने, ए वैल्यू रखी है, जो कि क्या है, टेक्स्ट है। फिर हम इस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे एरर शो कर रहा है और फिर ये आगे मूव ऑन कर रहा है। तो इस तरीके से अगर आपको फॉर्मूला को बिल्कुल अच्छी तरीके से एवेल्युएट करना है तो आप उस केस में एवेल्युएट फॉर्मूला का यूज कर सकते हो। अब बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की, जो कि है वॉच विंडो। और आई थिंक कि जितने भी ऑप्शंस है इनमें जो सबसे ज्यादा यूजफुल ऑप्शन मुझे लगा वो है वॉच विंडो। कैसे, मैं आपको समझाता हूँ। तो अगर हम बात करें excel डेटा की, जहां पे डेटा हमारे पास अक्सर ज्यादा होता है, क्वांटिटी में काफी ज्यादा होता है, 500 लोग का, 1000 लोग का, या फिर एक लॉन्ग रेंज ऑफ डेटा हमारे पास होता है। अब उस डेटा में क्या होता है कि अगर आपको कोई चीज चेक करनी है तो उस केस में आप वॉच विंडो का यूज कर सकते हो। अब कैसे, ये टर्म मैं आपको समझाता हूँ। देखो जैसे मान लो कि यहाँ पे अटेंडेंस है और अटेंडेंस के बिहाफ पे सैलरी है, और मेरे पास क्या है, एक नई रिपोर्ट आई है, उन्होंने बताया कि ये जो अटेंडेंस है वो सबकी गलत लिखी हुई है, तो उन्होंने एक दूसरी रिपोर्ट भेजी और दूसरी रिपोर्ट के बिहाफ पे मुझे यहाँ पे सेल्स बार बार देखने की सेल्स में क्या चेंज आ रहा है। सपोज दैट ऐसा कोई काम आपको मिला हुआ है, तो अभी क्या होगा कि मैं यहाँ पे 24 लिखूंगा, फिर मैं यहाँ पे एंटर करूंगा तो यहाँ तो डेटा चेंज हुआ, लेकिन टोटल में कितना मुझे पता ही नहीं चल रहा, फिर नीचे आके देखना पड़ रहा है, और ये तो थोड़ा सा नीचे करना पड़ रहा है। मान लो यहाँ पे 500 लोगों का डेटा है, तब कितना ज्यादा नीचे आके चेक करना पड़ेगा, तो काफी ज्यादा मुझे यहाँ पे दिक्कत होगी। तो मैं क्या करता हूँ, वॉच विंडो पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे ऐड वॉच पे क्लिक करता हूँ। ऐड वॉच पे क्लिक किया मैंने और क्लिक करने के बाद ये जो सेल है इसको मैंने सेलेक्ट किया और मैंने किया ऐड। अब यहाँ पे ऐड होने के बाद ये देखो ये जो स्क्रीन है वो आ गई मेरे सामने। अब अगर मैं इसमें कोई भी चेंज कर रहा हूँ, अभी आप वैल्यू देखो कितनी है, six lakh ten thousand approx value show कर रही है। तो मैं यहाँ पे इसकी अटेंडेंस है ट्वेंटी नाइन डेज की, मैंने किया एंटर। तो अब यहाँ पे देखो वैल्यू चेंज हो गई, सिक्स लाख एटीन थाउजेंड आ गई। इसी तरीके से यहाँ ट्वेंटी फोर है, मैंने किया ट्वेंटी नाइन और मैंने किया एंटर। अब यहाँ पे मैटर क्या है, हो सकता है कि इस डेटा में ये उतना ज्यादा यूजफुल नहीं लग रहा हो, लेकिन आपको कई जगह इसकी जरूरत पड़ सकती है। अगर आपको किसी सेल में बार बार रिजल्ट देखना है और आपको उसके हिसाब से करेक्शन करना है तो वॉच विंडो आपके बहुत ज्यादा काम आ सकता है। दूसरा, अगर ये आपको साइड में रखना इतना अच्छा नहीं लग रहा तो आप इसको क्लिक करो, मतलब लेफ्ट क्लिक से सेलेक्ट करो और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे लाके इसको छोड़ दो। जब आप इसे छोड़ोगे तो ये देखोगे यहाँ पे फॉर्मूला बार के ऊपर इस तरीके से स्क्रीन में ही ऐड हो जाएगा। अब यहाँ पे आप जितना भी नीचे करो, ऊपर जाओ, ये वहीं का वहीं रहेगा और आपको जो भी इसमें चेंजेस करना है आपको इसमें कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। सो आई होप कि ये टर्म क्लियर हो गया होगा। इसके साथ ही मान लो किसी दूसरी शीट का भी रिजल्ट आपको एड ऑन करना है तो आप एड वॉच पे क्लिक करो। क्लिक करने के बाद आप यहाँ शीट वन में गए और यहाँ पे मैंने ये वाला सेल सेलेक्ट किया, मैंने किया ऐड। तो ऐड करने के बाद आप यहाँ नॉर्मली ऑन स्क्रीन देखोगे कि उस वाली स्क्रीन यानी उस वाली शीट में भी जो डेटा है वो मेरे सामने यहाँ पे आ गया है। मान लो सुपरवाइजर आया, उन्होंने मुझसे फटाफट पूछा है कि नवंबर में कितनी वैल्यूज एड ऑन हुई है, तो यहाँ पे आपने देख के फटाफट बता दिया। या फिर अगर आपको डेटा चेंज कर रहे हो, जैसे उन्होंने बताया कि इसकी सिर्फ बीस दिन की सैलरी बनाऊं, मतलब बीस दिन ही आया है, तो आपने इसको बीस किया और अभी आप देखोगे कि टोटल वैल्यू कितनी हो रही है, सिक्स लाख टेन थाउजेंड की। तो इस तरीके से अगर आपके पास कोई भी लास्ट डेटा है उसमें आप कोई भी करेक्शन कर रहे हो और करेक्शन करते वक्त आप चाह रहे हो कि रिजल्ट स्क्रीन आपके सामने रहे, तो आप वॉच विंडो का यूज कर सकते हो, जिसमें आप किसी भी सेल को टारगेट कर सकते हो एज अ रिजल्ट स्क्रीन और जो भी चेंजेस आप करोगे उसका रिजल्ट वहां पे ऑटोमेटिकली रिफ्रेश होके आपको प्रेजेंट वैल्यू शो करेगा। अब बात करते हैं लास्ट सेक्शन की, जो कि है कैलकुलेशन पार्ट। यहाँ पे बेसिकली अगर आप देखोगे तो आपको तीन ऑप्शन शो हो रहे होंगे और कैलकुलेशन वाले टर्म में आपको दो ऑप्शन और शो होते हैं, जो कि है automatic except for data tables and manual. और ज्यादातर लोग कंफ्यूज होते हैं सेकंड वाले टर्म में, तो हम स्टेप बाय स्टेप इसे समझते हैं। सबसे पहले ये चीज को समझो, ऑटोमेटिक और मैनुअल में क्या डिफरेंस है। अभी नॉर्मली मैं कुछ एग्जाम्पल आपको शो करता हूँ, जैसे इसको मैं पूरे को ही हटा रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है, और मैंने यहाँ पे दे दिया सम का फॉर्मूला कुछ इस तरीके से, यहाँ पे लिखा फॉर्मूला आ गया, एंटर किया। तो अब क्या होगा कि मैं इसको यहाँ पे ड्रैग करूंगा तो ऑटोमेटिकली ये बाकी सेल्स का डेटा पिक करके यहाँ पे मुझे आउटपुट दे देगा, राइट। ये ऑटोमेटिक काम हुआ।
इसके अलावा यहाँ पे अभी वैल्यू हो रही है 282, मैं यहाँ पे डेटा चेंज करता हूँ, मैंने कर दिया 50। जैसे मैं 50 करके एंटर करूंगा आप देखोगे ये 282 चेंज होके नई वैल्यू में ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा। तो ये सारा काम कैसा हो रहा है, कैलकुलेशन ऑटोमेटिक हो रहा है। अगर मैं इसी को कर दूं मैनुअल, ऑटोमेटिक है, मैंने इसको कर दिया मैनुअल। मैनुअल करने के बाद क्या होगा, दोबारा से मैं वही चीज करता हूँ, यहाँ पे मैंने किया ऑल्ट इक्वल, फॉर्मूला आ गया, एंटर किया। अब मैं इसे ड्रैग करता हूँ तो आप देखोगे यहाँ पे वही सेम वैल्यू आ रही है। क्यों आ रही है? क्योंकि अभी मैंने क्या किया इसमें ऑटोमेटिक हटा के मैनुअल अप्लाई कर दिया है। तो अब यहाँ पे ये इस तरीके से अप्लाई नहीं होगा। अगर मुझे अप्लाई करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, कैलकुलेट नाउ पे क्लिक करना पड़ेगा, तब जाके ये मैनुअल के साथ अप्लाई होगा। इसी तरीके से अगर मैं इसमें भी डेटा चेंज कर दूं, ये 44 है, मैंने कर दिया 98, मैंने किया एंटर, तो क्या 250 में कोई चेंज आया? नहीं आया। कैलकुलेट नाउ पे क्लिक किया तब आएगा। तो इसीलिए बाय डिफॉल्ट ऑटोमेटिक होता है। इनकेस कभी आपको ऐसी प्रॉब्लम फेस करनी पड़े तो समझ जाना कि आपका यहाँ पे जो सिलेक्शन है वो ऑटोमेटिक हटके मैनुअल हो गया है, जिसको आपको दोबारा से क्या करना है, ऑटोमेटिक करना है। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की, जो कि है automatic except for data tables. इसका क्या यूज होता है, तो यहाँ पे बात करते हैं इस ऑप्शन की। देखो, आप जब डेटा टैब पढ़ोगे तो डेटा टैब में एक ऑप्शन आपको मिलेगा जो कि है डेटा टेबल्स का, तो यहाँ पे उसका यूज होता है। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे इस पूरे को डिलीट कर देता हूँ, फिलहाल कुछ नहीं है। सपोज यहाँ पे मैंने यहाँ पे लिखा वन और वन। डेटा टेबल्स का जो टॉपिक है वो काफी बड़ा टॉपिक है, तो अभी सिर्फ मैं आपको ये एग्जाम्पल समझाने के लिए इसे बता रहा हूँ। अगली वीडियो अगर हम डेटा टैब पे बनाते हैं तो उसमें प्रॉपर यूज और प्रॉपर तरीके से डेटा टेबल का प्रॉपर यूज समझेंगे। फिलहाल के लिए इसमें बस हम इसका प्रैक्टिकल समझ रहे हैं। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, इक्वल और वन मल्टीप्लाई मैंने कर दिया ये और किया एंटर। इसके बाद जो भी बाकी की वैल्यूज है मैं यहाँ पे वो डाल देता हूँ, जैसे ये मैंने किया और मैं इसको डाल देता हूँ टेन तक, इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ पे मुझे चार का टेबल चाहिए, मुझे छह का चाहिए, मुझे आठ का चाहिए, मुझे नौ का चाहिए। मैं क्या करता हूँ, इस पूरी रेंज को मैंने सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद हम जाते हैं व्हाट इफ एनालिसिस में, डेटा टेबल पे क्लिक किया, रो वैल्यू में मैंने दे दिया ये और कॉलम में दे दिया ये। अभी आप इसे समझने की कोशिश करोगे आप कंफ्यूज हो जाओगे, तो सिर्फ आप डेटा टेबल का फायदा देख लो, प्रैक्टिकल हम डेटा टैब में ही इसे समझेंगे। मैंने किया ओके, जैसे मैं ओके करूंगा आप देखोगे बाकी सबका टेबल यहाँ पे आ गया है। तो होगा क्या कि मैं अगर यहाँ पे ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ, automatic except for data table, data table को छोड़ के हर जगह ऑटोमेटिक अप्लाई होना चाहिए। तो अभी मैं पहले दिखा देता हूँ इसमें ऑटोमेटिक कैसे काम हो रहा है। ये चार है, मैं इसको पांच कर दूंगा तो यहाँ पे पांच का टेबल आ जाएगा। मैंने यहाँ पे कर दिया सात तो यहाँ पे सात का टेबल आ जाएगा। नॉर्मली ऑन स्क्रीन देख पा रहे हो आप, तो ऑटोमेटिक काम हो रहा है। लेकिन अगर मैं ये ऑप्शन यहाँ पे हटा दूं, ये वाला कर दिया मैंने, तो बाकी सब में ऑटोमेटिक अप्लाई होगा। देखो यहाँ पे भी है, अगर मैं डेटा चेंज करता हूँ, मैंने किया ट्वेंटी तो तीन सौ चार चेंज हो गए, यहाँ पे आ जाएगा। तो इस पे ऑटोमेटिक काम हो रहा है। लेकिन इस पे अभी सात को चेंज करके मैं तीन करूँगा तो यहाँ पे चेंज नहीं होगा। तो आई होप कि ये पोर्शन समझ गए होंगे कि डेटा टेबल में ऑटोमेटिक अप्लाई नहीं होगा, बाकी सब में ऑटोमेटिक चलेगा। तो आप ये वाला ऑप्शन यूज़ कर सकते हो। कैलकुलेट नाउ और कैलकुलेट शीट का एग्जांपल आप समझ लो। इनकेस आपके पास मल्टीपल शीट है, जैसे मान लो यही मेरे पास एक डेटा है, ठीक है, मैंने इसको किया कॉपी और मैं यहाँ पे इसको कर देता हूँ पेस्ट, थोड़ा बड़ा कर देते हैं। तो हमारे पास दो जगह ये डेटा है, एक है शीट थ्री में और एक है शीट फाइव में, ठीक है। तो यहाँ पे अभी हम क्या कर देते हैं, कैलकुलेशन टाइप को मैंने कर दिया मैनुअल, और यहाँ पे मैं करता हूँ इसको दोबारा से ऑल्ट इक्वल के हमने ये डाला और हम इसको ड्रैग करके इस तरीके से ये कर देते हैं। सेम ये चीज करी मैंने इसमें, सेम यही काम हमें करना है शीट थ्री में। यहाँ पे आए, मैंने किया ऑल्ट इक्वल, एंटर किया और इसको मैंने अप्लाई कर दिया। तो अब यहाँ पे अगर मैं करता हूँ कैलकुलेट नाउ, तो कैलकुलेट नाउ में क्या होगा कि दोनों में कैलकुलेशन अप्लाई हो जाएगा, शीट थ्री में भी शीट फाइव में भी। यह शीट थ्री मैंने किया कैलकुलेट नाउ, इसमें भी अप्लाई और इसमें भी अप्लाई, देखो इसमें भी आ गया प्रॉपर डेटा जो आना चाहिए। लेकिन अगर आप कैलकुलेट शीट करते हो, मैं इसको पहले की तरह नॉर्मल कर रहा हूं, अब अगर मैं करूंगा कैलकुलेट शीट तो सिर्फ और सिर्फ जो कैलकुलेशन है वो इस शीट पे ही अप्लाई होगा, दूसरे पे अप्लाई नहीं होगा। जैसे मैंने किया कैलकुलेट शीट, तो यहाँ पे देखो इस पे तो अप्लाई हो गया, लेकिन शीट फाइव में अभी भी वैसा का वैसा ही है। सो आई होप कि टर्म आपको क्लियर हो गया होगा। सो कैलकुलेट नाउ मतलब जितने भी शीट्स हैं सब पे कैलकुलेशन अप्लाई हो जाएगा, इनकेस आप मैनुअल पे काम कर रहे हो तो। और कैलकुलेट शीट में सिर्फ उस एक इंडिविजुअल शीट पे ही कैलकुलेशन अप्लाई होगा। सो आई होप कि डिफाइन नेम्स, Formula auditing और जो सेक्शन है कैलकुलेशन, ये तीनों टर्म, तीनों सेक्शन आपको अच्छे से क्लियर हो गए हो। बात करें इंसर्ट फंक्शन की, तो इसकी मदद से आपको कोई भी फॉर्मूला इंसर्ट करना है। एग्जाम्पल के लिए हम यहीं पे आ जाते हैं, मुझे इसमें सम का फॉर्मूला डालना है, मैंने इसको सेलेक्ट किया, इंसर्ट फंक्शन में गए और यहाँ पे देखो सम का फॉर्मूला बाय डिफॉल्ट आ गया। जैसे आप इस पे ये रेंज सेलेक्ट करते हो, आप देखो कि चारों वैल्यूज यहाँ पे आ गई, आपको ओके करना है, आपको यहाँ पे रिजल्ट मिल जाएगा। कुल मिला के इंसर्ट फंक्शन की मदद से आप कोई भी फॉर्मूला डालना चाहते हो, चाहे वो कोई सा भी फॉर्मूला हो, आप यहाँ से सिंपली डाल सकते हो। हम यहाँ पे आते हैं, इंसर्ट फंक्शन पे क्लिक किया, आप जो भी फॉर्मूला आपको टाइप करना है, लाइक आपको डॉलर का फॉर्मूला डालना है, आपने डॉलर सेलेक्ट किया, किया ओके, तो इसके यहाँ पे सीरीज खुली, नंबर हमने ये सेलेक्ट किया और हमने किया ओके, तो ये देखो ये आ गया डॉलर वाले पोर्शन में। और अगर ऑटो सम की बात करें तो जो बेसिक फंक्शन हो गए, sum, average, count, max, min, इन सब के बारे में आपको पता ही होगा। तो ये आप जो बेसिक फंक्शंस हैं वो आप शॉर्टकट में डाल सकते हो। जैसे यहाँ पे आए, ऑटो सम पे क्लिक किया, सम किया, तो बाय डिफॉल्ट इसने रेंज सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पे पूरा का पूरा फॉर्मूला इंसर्ट हो गया। आपको करना है एंटर। शॉर्टकट इसका क्या है, ऑल्ट की को होल्ड करो और इक्वल प्रेस करो तो भी ऑटो सम यहाँ पे आ जाएगा। सो आई होप कि जितने भी टर्म्स है आपको ये क्लियर हो गए हो। फंक्शन लाइब्रेरी की बात करें तो मैंने आपको बता दिया कि 400 से भी ज्यादा फंक्शंस है।
तो अगर आपको इनमें से किसी फंक्शन पे वीडियो चाहिए, किसी नए फॉर्मूले पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हो। और अगर आप डेटा टैब पे वीडियो चाहते हैं तो टारगेट रखते हैं कि अगर 2000 लाइक्स भी आते हैं और मिनिमम 100 लोग के कमेंट भी आते हैं कि भाई हमें डेटा टैब पे प्रॉपर वीडियो चाहिए, तो अगली वीडियो डेटा टैब के ऊपर ही बनेगी। साथ ही गाइज आप सबके लिए एक बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ है कि मैं excel का जो कोर्स है बेसिक टू प्रोफेशनल लेवल वो लॉन्च करने वाला हूँ बहुत ही जल्द, जिससे रिलेटेड मैंने कुछ टाइम पहले ही कम्युनिटी पोस्ट डाला था और मुझे पता चल गया कि आप सब लोग बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हो। फिलहाल वो जो चैनल है जिस पे पूरा कोर्स अपलोड होने वाला है उसका जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप फटाफट जाके उस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और उस चैनल में excel से रिलेटेड सभी टर्म्स होने वाले हैं, जिसमें बात करूँ इंटरव्यू स्किल्स, इंटरव्यू टेस्ट कैसा होता है, या फिर और भी जो चीज़ें हैं बेसिक टू प्रोफेशनल लेवल में जो आपके काम आ सकते हैं वो सब कुछ। सो मेक श्योर कि आप उस चैनल को सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि सारा अपडेट उसी पे आपको मिलने वाला है। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you.